अस्सलाम वालेकुम and we are talking about copywriting. हम बहुत बातें इस पूरे कोर्स में करते रहे हैं लिखने की और ख़ास तौर पे ऐसी लिखाई की जिससे आपको earning मिल सकती है, जॉब मिल सकती है। उसमें एक बहुत बड़ा जो एक कैटेगरी है वो कॉपी राइटिंग की है। आम तौर पे जब हम कॉपी राइटिंग का सोचते हैं तो हम सोचते हैं कि जी इश्तहार लिखना या ट्रेडिशनली टीवी के जो इश्तहार होते हैं या रेडियो के जो इश्तहार होते हैं या जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी जो कॉपी होती है उसको कॉपी राइटिंग कहते हैं। मगर अब थोड़ा सा जिस तरह digital आता रहा है और जो ट्रेडिशनल एडवर्टाइजिंग है वो भी बढ़ती रही है, उसका जो रल्म है वो बढ़ता रहा है, इसका थोड़ा सा स्कोप भी बढ़ रहा है और because this the scope is much larger तो इसलिए जो कॉपी राइटिंग में जॉब अवेलेबिलिटीज़ हैं वो भी ज़्यादा हो गई हैं। तो copywriting is rearranging words to make things sell better. ये ऐसी एक लिखाई है जिससे आप चीज़ें बेच सकें और एक अच्छे तरीके से बेच सकें। एक इसका एग्ज़ाम्पल हम ये देख सकते हैं कि अगर ये मेरे पास एक पॉइंटर है और मैं कहती हूँ कि जी इसको ख़रीद लो, तो शायद आप ख़रीदें, ज़्यादा यही इम्कान है कि आप नहीं ख़रीदेंगे। मगर अगर मैं इसको एक अच्छे कॉपीराइट के राइटर के तरह अगर इसका मैं कहूँ कि जी ये पॉइंटर है, इससे आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी और जो आप स्क्रीन पे जाके उंगली पे रखने की जगह आप जहाँ खड़े हैं ईज़ ऑफ कंफर्ट है, आप पॉइंट करेंगे और आपका काम हो जाएगा, तो इसलिए आपका फ़ायदा है अगर आप ये ख़रीद लेते हैं। तो ऑब्वियसली हमने कोशिश ये करनी है कि हम इस तरह की बात लिखें या इस तरह की कॉपी लिखें या इस तरह की राइटिंग लिखें जिससे आप चीज़ बेच सकें। So basically what we are wanting them to do is we want them to engage, यानी कि हम चाहते हैं कि वो हमारे साथ एक इंटरेक्शन करें। जब हम कोई चीज़ लिखें तो उसको वो जो भी पढ़ने वाला है या देखने वाला है या सुनने वाला है वो उसके साथ इंगेज करे, वो उसके साथ एक ताल्लुक़ पैदा करे। Generously giving something valuable to the person, not just greedily asking, यानी कि आप कहते हैं कि जी हम हमारा बहुत बड़ा दिल है, हम बड़े दिल वाले लोग हैं, हम बहुत जेनरस हैं, हम आपके का आपके लिए ये सब कुछ लेकर आए हैं, बजाय इसके के लिए हम उनसे कहें कि जी भी ले लो ले लो ले लो, बस बेचना बहुत ज़रूरी है। वो जो एक ज़माने में हम बड़े इश्तेहार देखते थे ना, सेल सेल सेल, वो कॉन्सेप्ट आहिस्ता आहिस्ता इवॉल्व होता चला जा रहा है और हम कहते हैं कि एक मज़े के तरीके से कि हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, हम आपको क्या दे सकते हैं, आपको हमसे क्या फ़ायदा है। So getting them to want to buy from you, यानी कि उनका जी चाहे, ये नहीं कि आप प्रेशराइज कर रहे हैं उनके ऊपर कि तुम लेते हो कि नहीं लेते हो।
इस ये करने की जगह हम उनसे कहें कि नहीं जी अगर आप लेंगे तो आ, आपको कितना फ़ायदा है, तो उनका जी चाहे कि वो हमसे ख़रीदें। तो अंग्रेज़ी या Urdu या किसी भी और ज़बान में जब आप कॉपी लिखते हैं तो आप इस तरह लिखें कि उनका जी चाहे कि वो आपसे चीज़ें ख़रीदें। तो अब हम देखेंगे थोड़े से एग्ज़ाम्पल्स कॉपी के। एक एग्ज़ाम्पल जो है हमारे पास कॉपी का ये मैस ईमेल का है और this reads Mister Money Bags at Gmail, Bobby at Gmail, hey gimme money. That's the subject title and it says, Dear Mr. Moneybags, I really want more money from you, so please buy my products. Our products are good and we are dedicated to strong customer support loyalty, and we recognize the importance of customer care and we are here to help you implement your organizational needs. Sincerely, Bobby. यानी बेसिकली कह रहे हैं सुने आपके पास बहुत सारे पैसे हैं, मुझे पैसे चाहिए तो इसलिए मेरा प्रोडक्ट ख़रीदिए और मुझे पैसे दे दीजिए, और हमें लगता है कि हमारे जो प्रोजेक्ट प्रोडक्ट्स हैं वो आपके ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत अच्छे होंगे। तो ये एक तरीका है और I am sure आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि इससे कोई ख़ास पैसे तो इनको मिले नहीं होंगे। uh, तो अगली एक ईमेल उन्होंने सही तरह जिस तरह कॉपी लिखी जाती है उस तरह भेजी और उन्होंने कहा कि जी hey Mister Money Bags, I figured out a way to cut your HTX building cost by at least 55%. Attach this report that shows your company will easily save 55% by sourcing your granite from a closer location. I found 3 vendors close by. Email me back if you want some more vendor recommendations. यानी कि उसने किया ये कि उसने कहा कि देखिए मैं आपका फ़ायदा कर सकता हूँ और पचपन फ़ीसद के हिसाब से फ़ायदा कर सकता हूँ, और मैंने रिपोर्ट भी दे दी है, यानी एविडेंस भी दे दिया आपको, तो और मुझे करीब में तीन वेंडर्स ऐसे मिले हैं जो कि आपको आपका जो प्रोडक्ट है ग्रेनाइट है वो दे सकते हैं, तो आप मुझे लिखिए ईमेल और मैं आपकी मदद करूँगा। सो एक हुक दे दिया, फ़ायदा दिखाया हेडलाइन में कि जी ये आपको मिल सकता है, एक हुक दे दिया, तो अब वो रिस्पॉन्ड करेगा। शायद ही कोई ऐसा बंदा हो जो इसको रिस्पॉन्ड ना करे। So we can now see the value of writing good copy. अब हम बात करते हैं कि जी किस तरह की जॉब्स हैं जो अवेलेबल हैं एज अ कॉपी राइटर। आप जैसे कि हमने पहले कहा कि एडवर्टाइजिंग की जॉब्स होती हैं, आप अबव द लाइन भी कर सकते हैं, बिलो द लाइन copywriting भी होती है। अबव द लाइन होता है जो एक्चुअल इश्तहार बनता है, चाहे वो अखबार का इश्तहार हो, मैगज़ीन का इश्तहार हो, टेलीविज़न का इश्तहार हो या रेडियो का इश्तहार हो, और अब तो फेसबुक वगैरह के भी इश्तहार होते हैं। तो इश्तहार जो है उसकी कॉपी लिखना जो है उसके लिए भी कॉपी राइटर्स चाहिए होते हैं। और ये ट्रेडिशनली एडवर्टाइजिंग एजेंसीज़ में जॉब्स अभी भी मौजूद हैं इसके लिए, मगर online फ्रीलांस भी जॉब्स जो हैं इसमें मौजूद हैं। तो online digital copy writer, SEO की भी हमने बात की है, सोशल मीडिया एड्स की भी हमने बात की है, हमने वेबसाइट कंटेंट की भी बात की है, हमने digital एंड मोबाइल एड्स, यानी कि जो ख़ास खाली मोबाइल पे एड्स चल रहे होते हैं उनके लिए marketing ब्लॉग्स, यानी कि ब्लॉग्स जो लिखे जाते हैं सिर्फ एक चीज़ को बेचने के लिए या उसके बारे में, प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए, और सोशल मीडिया marketing के कंटेंट के लिए। ये सारी ऐसी जॉब्स हैं जो कि अवेलेबल हैं और online बेतहाशा अवेलेबल हैं। कॉपी राइटर के लिए काफ़ी जॉब्स अवेलेबल होती हैं। I hope this has been helpful. आगे सेशंस में हम एक्चुअली Copywriting को कैसे लिखते हैं, कैसे करते हैं, उसके बारे में बताएंगे।